Hello friends, welcome to our channel. Friends, ये वीडियो डेडिकेटेड है यूपी डीएलएड परीक्षाओं से रिलेटेड। आप चाहे फर्स्ट SEMESTER हो, चाहे सेकेंड SEMESTER में हो, या फिर थर्ड SEMESTER या फिर फोर्थ SEMESTER, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जिस भी ग्रुप में है, जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स भाई बहन है, आप सभी शेयर कर दीजिए सबसे पहले, ताकि सभी प्रशिक्षुओं को हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि आपकी परीक्षा 25 तारीख से स्टार्ट है, यानी कि 25 अप्रैल से। अब अगर यहाँ आपका ये सवाल आ रहा होगा कि क्या परीक्षा डेट बढ़ेगा, तो किसी भी SEMESTER का यहाँ परीक्षा डेट नहीं बढ़ने वाला है। आपके तय सीमा पर ही आपकी परीक्षा कराई जानी है और ये अभी इन्फॉर्मेशन संस्थान तक भी पहुँच चुका है और परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा अभी जो डेट प्रस्तावित है उस पर ही कायम है ना, कायम है। अब बात यहाँ ये आ जाती है कि जिन भी प्रशिक्षुओं का यहाँ परीक्षा फॉर्म फिलअप नहीं करवाया गया है, कब तक करवाया जाएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले फर्स्ट SEMESTER की बात करें तो आपकी परीक्षा नौ मतलब अप्रैल मई, ठीक है, नौ मई से स्टार्ट है आपकी परीक्षा और ग्यारह मई तक चलने वाला है। आपकी परीक्षा फॉर्म की बात करें तो मैंने संस्थानों से जब पता लगाया तो फ्रेंड्स, संस्थानों का कहना है कि अभी टाइम है, ठीक है, आपको सूचित कर दिया जाएगा, आप सभी परेशान मत होइए और आपका परीक्षा फॉर्म जल्दी फिलअप करवाया जाएगा। अभी आपकी परीक्षा में टाइम है, तो आई होप कि अब इसको लेकर आप सभी परेशान नहीं होंगे कि हमारा तो अभी इंटर्नशिप की प्रक्रियाएं चल रही है, हमारा तो टीचिंग हो रहा है, इससे उनको कोई मतलब नहीं है। आप सभी को आपके व्हाट्सएप ग्रुप या फिर कॉलेज की तरफ से फ़ोन करके बता दिया जाएगा कि आपका परीक्षा फॉर्म फिलअप किया जा रहा है, आप आकर अपना परीक्षा फॉर्म फिलअप कर दीजिए, ठीक है। तो आई होप कि अब इसको लेकर आपके मन में कोई भी डाउट नहीं होगा। वही बात रही second semester, third semester, fourth semester की, तो आप सभी की आई थिंक परीक्षा फॉर्म फिलअप करा दी गई है। अगर कोई कॉलेज की तरफ से लापरवाही बरती गई है तो फ्रेंड्स देखिए, हो सकता है कि इस बीच आपके भी आ, मतलब परीक्षा फॉर्म फिलअप, हालांकि परीक्षा फॉर्म जो है आप सभी का फिलअप करवा दिया गया है। अब सबसे ज़्यादा बात यहाँ ये आ जाती है कि सेकेंड SEMESTER और थर्ड SEMESTER के परीक्षा की जो पेपर है वो लगातार देंगे क्या। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर बात करें तो कॉलेज संस्थानों की तरफ से जिनका भी आंशिक बैक लगा था, ठीक है, उनका भी थर्ड SEMESTER का फॉर्म फिलअप कराया गया है, जो कि नियम के अनुसार ये होना चाहिए। लेकिन परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रीवियस बारी यानी पिछले बार जो है ये गलती किया, ठीक है, उनकी तरफ से आंशिक बैक वाले प्रशिक्षुओं का थर्ड SEMESTER में ना ही प्रमोशन का लाभ दिया गया और ना ही फोर्थ SEMESTER की उनकी परीक्षा की आ, कराई गई। तो इस वजह से गलती उनकी है और इस बात को रखा भी गया है, है ना। नियमावली के अनुसार यही है कि अगर आपका आंशिक बैक लगता है तो बिल्कुल आप थर्ड SEMESTER के लिए प्रिपेयर हैं, अगले SEMESTER में आप परीक्षा दे सकते हैं। तो आई होप कि इस बारी आपका यहाँ अगर आपका आंशिक बैक लगा है तो फ्रेंड्स आपकी परीक्षा second semester plus third semester की होगी, क्योंकि संस्थानों की तरफ से फॉर्म फिलअप कराए गए हैं, उस बेस पे हम आप सभी को बता रहे हैं। बाकी आप अपने कॉलेज से ज़रूर संपर्क करिएगा, ठीक है। अब सेकेंड सेमेस्टर में अगर आपका तीन या फिर तीन से ज़्यादा बैक लगा है तो ओनली आपका एक सेमेस्टर का पेपर होगा सेकेंड सेमेस्टर, जो कि आप सभी को आठों सब्जेक्ट के पेपर देने होंगे। अगर आप उसमें पास होते हैं तब आप थर्ड सेमेस्टर का पेपर देंगे, देन फोर्थ सेमेस्टर का पेपर देंगे, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर के प्रशिक्षु जो भी बैक, बैक प्रशिक्षु पेपर है, है ना, वो देंगे, और फोर्थ सेमेस्टर के प्रशिक्षु वही पेपर देंगे जिनका बैक लगा है। बाकी थर्ड सेमेस्टर के प्रशिक्षु को फोर्थ सेमेस्टर का परीक्षा नहीं देना है। आप सभी को मैंने बार बार कहा है, लेकिन फिर भी आप सभी के कमेंट्स आते रहते हैं, ठीक है। तो आई होप कि अब इसको लेकर आप सभी के मन में कोई भी डाउट नहीं होगा। और जो भी प्रत्यावेदन वाले प्रशिक्षु हैं, यानी जिनका तीन से मतलब तीन बार आपने अटेम्प्ट कर लिया है, चौथा मौका के लिए आपने क्या किया था, एक अप्लीकेशन दिया था एस सी ई आर टी को, तो उसके लिए फ्रेंड्स डायट्स की तरफ से पहल की जा रही है कि प्रशिक्षुओं की परीक्षा कराई जाए। तो उम्मीद है कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा एक डेट शीट जारी की जाएगी आप सभी के लिए, ठीक है। वही बात करें फोर्थ सेमेस्टर स्क्रूटनी, वही बात की जाए अगर फोर्थ सेमेस्टर स्क्रूटनी रिजल्ट को लेकर, तो फ्रेंड्स उम्मीद था कि टेट रिजल्ट के बाद जो है आप सभी की फोर्थ सेमेस्टर की स्क्रूटनी रिजल्ट जारी कर दी जाए, लेकिन अभी तक देखा जाए ऑफिशियल तरीके से तो अभी तक तो ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन आई नहीं है। लेकिन उम्मीद है कि आपकी जो परीक्षा है उससे पहले आप सभी को आपका स्क्रूटनी रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। थोड़ा धैर्य बनाए रखिए फ्रेंड्स। और साथ ही देखिए स्क्रूटनी रिजल्ट में उतना बदलाव नहीं होता है। अगर आपका फोर्थ सेमेस्टर में बैक लगा है तो अच्छे से तैयारी करिए और उसके बेस पे आप सभी को थर्ड सेमेस्टर में प्रमोशन का लाभ मिल जाएगा। ओनली फोर्थ सेमेस्टर के प्रशिक्षुओं को जिनका भी बैक लगा है, वो चाहे सेमेस्टर बैक हो या फिर सब्जेक्ट बैक हो, ठीक है। थोड़ा धैर्य बनाइए। उसके बाद से फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे यूपी टेट का जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। बहुत सारे प्रशिक्षु अभी भी अपना रिजल्ट नहीं देख पाए हैं, ठीक है। तो आप अपना जो है आ, मतलब जो भी डिटेल्स है आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी पासवर्ड बनाने में कोई दिक्कत आ रहा हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर दीजिएगा। अब यहाँ बोनस अंकों को लेकर बात की जाए, क्योंकि फ्रेंड्स ये पूरा मामला आप सभी का कोर्ट जा चुका है, याचिकाकर्ता जुड़ने लगे हैं। अब आप सभी के मन में है कि जो हमारा रिजल्ट है, जो भी हमें तीन चार अंक फ्री में मिलने वाले हैं वो मिलेंगे कि नहीं होंगे, मिलेंगे। तो देखिए सबसे पहली बात, प्रशिक्षु इसमें कोई भी जोर ज़बरदस्ती नहीं कर रहे हैं, ओनली अपने हक की बात कर रहे हैं, क्योंकि कोर्ट के आदेश के सामने सभी को झुकना चाहिए और परीक्षा नियामक प्राधिकारी कहीं ना कहीं इस बात को इग्नोर कर रहे हैं और इसी को चैलेंज किया गया है। और उम्मीद यही है कि जब भी डेट, क्योंकि अभी तक कोई भी लाइकली डेट मिला नहीं है, तो जब भी सुनवाई होती है, हियरिंग होती है, तो उम्मीद है कि जो फैसला होगा वो आपके हक में, आपके फेवर में आएगा, ठीक है। तो आप सभी बिल्कुल भी परेशान मत होइए, निराश मत होइए अगर आप फेल हो गए हैं एक दो नंबर से। और साथ ही साथ क्योंकि फ्रेंड्स शिक्षक भर्ती से पहले आप सभी को फिर से एक बारी एलिजिबिलिटी जो टेस्ट है उसका मौका मिलेगा, तो अच्छे से तैयारी करिए यूपी टेट सी टेट की, ठीक है फ्रेंड्स। तो आई होप कि कोई आप सभी को दिक्कत नहीं होगा और जैसे ही लाइकली डेट कोर्ट की
चाहे कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो या कोई कॉन्सेप्ट ना समझ आए, बोर्ड्स हो या जेई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका सोल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें इन दीज 3 इजी स्टेप्स। सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें, अपने फ़ोन नंबर से ईजिली साइन अप कर लें, अपने क्वेश्चंस का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट करें और Filo आपको 60 सेकेंड्स में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा। आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट? इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए। इस ऐप का डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, सो डाउनलोड Filo नाउ।
की तरफ से कोई भी इन्फॉर्मेशन आता है तो आप सभी को ज़रूर इस चैनल पे दी जाएगी। बने रहे इस चैनल के साथ। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर अपडेट, और जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं उनको भी शेयर कर दीजिए जल्दी से, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। और जो भी आपके अभी मतलब कुछ छूट गया हो तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। बाकी आप सभी की क्लासेस चलाई जा रही हैं, चैनल के साथ जुड़ जाएं। जो भी बैक प्रशिक्षु हैं, सुनो विथ नीतू चैनल जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी को उस पर आपकी क्लासेस प्रोवाइड की जा रही है। मैथ की क्लासेस आपको जल्द ही मैराथन क्लासेस प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही। Thanks for.